प्रिय चात्रों आज हम इस वीडियो में उपायोजित लेखन अर्थात राइटिंग स्किल के एक महतुपूर्ण विशय चित्रवरणन के बारे में पढ़ेंगे चात्रों इस वीडियो में हम चित्रवरणन के बारे में जानेंगे चित्रवरण किसे कहते हैं? चित्रवरण से क्या लाब हैं? चित्रवरण की क्या उशेष्टाएं हैं? चित्रवरण का तरीका क्या है? इन सभी मुद्धों को हम इस वीडियो में विस्तार से जानेंगे सबसे पहले यहाँ पर चित्रवरण की परिभाशा दी गई है किसी चित्र को देखकर उससे संबंधित मन में उठने वाले भावों को अपनी कलपना शक्त के माध्यम से अभिव्यक्त करना ही चित्रवरण कहलाता है दूसरे शब्दों में चित्र को देखकर उसमें निहित क्रियाओं, स्थितियों और भावों का वरण ही चित्रवरण कहलाता है सरल शब्दों में दिये गए चित्र को देखकर उस चित्र को अपने शब्दों में प्रस्त करना ही चित्रवरण कहा जाता है चात्रों प्रत्री पर मानवी एक मात्र प्राणी है जिसे ईश्वर ने कल्पना शक्ति का वरदान दिया है किसी भी वस्तु दृष्य या चित्र को देखकर उसके मन में अनेक भाव जन्म लेने लगते हैं अपने अन्भव के कारण किसी घटना या वाता वरण के प्रती उसकी अपनी प्रत्क्रिया होती है अपने इस अन्भव या प्रत्क्रिया को सशक्त और प्रभावशाली भाशा के माध्यम से व्यक्त कर पाना ही चित्र वरण का उदेश है वरणन के लिए दिया गया चित्र किसी घटना को दर्शाने वाला, किसी पूर्ण स्थित को व्यक्त करने वाला, किसी व्यक्ती वुशेश या प्रकृति से संबन्धित हो सकता है चित्रवर्ण के लाव क्या है यहां पर यह बताया गया है चित्रवर्ण से वस्त्मों या द्रिश्यों को परखने की शमता का विकास होता है चित्रवर्ण से कलपना शक्त का विकास होता है चित्र वर्ण से अपने विचारों को एक सूत्र में पिरो कर लिखने की प्रतिभा का विकास होता है भाशा लेखन का विकास होता है चित्र वर्ण की विशेस्ता हैं पहली बात जो दी गई है पहले चित्र को बारीकी से देख लेना चाहिए दूसरी बात जो बातें आपको चित्र में नजर आ रही हैं उन्हें अलग से लिख लेना चाहिए तीसरी बात यदे चित्र में व्यक्ति दिखाई दे रहे हों तो उनके चेहरे के भावों के आधार पर सुख दुख आदी भावनाओं को व्यक्त करना चाहिए जिर किसी महापुर्श या चर्चित व्यक्ति का चित्र हो तो उस व्यक्ति के प्रति निजी विचारों या भावों को प्रस्तुत किया जा सकता है वाकि रचना करते समय उक्तियों, मुहावरों वा लोकोक्तियों का प्रयोग भी आपकी भाषा को सुन्दर और प्रभावशाली बनाने में सहायक होते हैं चित्र वरण करते समय आपके सभी वाकि चित्र से संबंदित होने चाहिए चित्र वरण में आवश्यक बातों को नहीं लिखना चाहिए, चित्र वरण ज्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए केवल आपको साट से असी शब्दों में चित्र वरण करना चाहिए चित्र वरण में जितनी भी चीजें दिख रही हों सभी का वरण होना चाहिए यदि चित्र के साथ शब्द भी रखे हो, तो उन सभी शब्दों का प्रयोग आपके वाकी में हो जाना चाहिए वाकी रचना करती समय यह ध्यान रखना चाहिए कि आपके वल वर्तमान समय में ही वाकी रचना करें पहले वाक्य में बताएं कि दृष्य किसका है और अगले वाक्य में दृष्य में क्या क्या हो रहा है ये बाते बताएं इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि विशह और वाक्य में क्रम बद्धता होनी चाहिए चित्रवरण एक कला है इसे अभ्यास के माध्यम से बेहतर बनाया जा सकता है अतह बार बार इसका अभ्यास करते रहना चाहिए चित्र वरण का तरीका क्या यहां पर दिया गया है यदि आपको संक्षिप्त रूप से कहें तो आपको चित्र वरण करते समय क्यों पांच बातों का ध्यान रखना है पहली बात है सरवप्रतम चित्र को ध्यान से देखना है दूसरी बात संपूर्ण चित्र किसका है यह बताना है तीसरी बात चित्र में कौन-कौन सी क्रियाएं हो रही है उन्हें क्रम से लिखना है चोथी बात फिर चित्र के माध्यम से कही जा रही बात को अपने शब्दों में समझाने का प्रयास करें और अंत में अपने विचार लिखें तो चात्रों यद इन बातों का ध्यान रखकर आप चित्रवर्ण करेंगे तो निश्चय ही एक अच्छे स्तर का एक प्रभावशाले चित्रवर्ण आप कर पाएंगे चित्रवर्ण के अभ्यास के लिए आपकी व्याकरण और रचना उस्तक में चित्रवर्ण के उदाहरण दिये गए हैं आप उन्हें ध्यान से देखें, चिंतन करें, मनन करें, पढ़न और अच्छी तरह से उसे पढ़ें, क्योंकि बिना पढ़े मातर चित्र देखने से चित्रवरण अच्छा नहीं हो पाएगा, उसके लिए आप बार बार पढ़ें, खो सके तो लिखकर अभ्यास भी करें, यद आप इन बातों का ध्यान रखेंगे, तो निशित रूप से परिक्षा में चित्रवरण से संबंदित पूछे गए प्रश्नों का उत्तर अच्छी तरह से लिख पाएगे, इसी के साथ यह वीडियो यहीं समाप्त होता है, धन्यवाद.